त्यागी का प्रेम, कहानी मुन्शी प्रेमचंद लाला गोपीनात को युवावस्था में ही दर्शन से प्रेम हो गया था अभी वह इंटरमीडियट क्लास में थे कि मिल और बरकले के वैज्ञानिक विचार उनको कंठस्थ हो गये थे उन्हें किसी प्रकार के विनोध प्रमोच से रुची न थी यहां तक की कालेज के क्रिकेट मैचों में भी उनको उत्सान न होता था हास परिहास से कोसो भागते और उनसे प्रेम की चर्चा करना तो मानो बच्चे को जूजू से डराना था प्रात्यकाल घर से निकल जाते और शहर से बाहर किसी सगन व्रिक्ष की च्छा में बैठ कर दर्शन का अध्येन करने में निरत हो जाते काव्य अलंकार उपन्यास सभी को त्याज्य समझते थे शायद ही अपने जीवन में उन्होंने कोई किस्सेखानी की किताब पढ़ी हो इसे केवल समय का दुरुप्योग ही नहीं वरन मन और बुद्धिविकास के लिए घातक ख्याल करते थे इसके साथ ही वह उत्साहीन न थे सेवा समितियों में बड़े उत्साह से भाग लेते स्वदेश वासियों की सेवा के किसी अफसर को हाथ से न जाने देते बहुदा मुहले के छोटे-छोटे दुकानदारों की दुकान पर जा बैठते और उनके घाटे-टोटे मन देते जेकी राम कहानी सुनते शनैश नय कालेज से उन्हें घ्रिना हो गई उन्हें अब अगर किसी विशय से प्रेम था तो वह दर्शन था कालेज की बहुविशक शिक्षा उनके दर्शनानुराग में बाधक होती अतेव उन्होंने कालेज छोड़ दिया और एकागर चित्त होकर विज्ञानों पारजन करने लगे किन्तु दर्शनानुराग के साथ ही साथ उनका देशानुराग भी बढ़ता गया और कालेज छोड़ने के थोड़े ही दिनों पश्चात वह अनिवार्यता जातिसेव को के दल में सम्मिलित हो गए दर्शन में भ्रम था, अविश्वास था, अंधकार था, जातिसेवा में सम्मान था, यश था और दोनों की सदिच्छाए थी उनका वह सदनुराग जो बर्सों से वैज्ञानिक वादों के नीचे दबा हुआ था, वायू के प्रचंड वेग के साथ निकल पड़ा नगर के सारवजनिक शेत्र में कूद पड़े, देखा तो मैदान खाली था, जिधर आख उठाते सन्नाटा दिखाई देता द्वजाधारियों की कमी नथी पर सच्चे हृदय कहीं नजर न आते थे, चारों और से उनकी खीच होने लगी किसी संस्था के मंत्री बने किसी के प्रधान, किसी के कुछ, किसी के कुछ इसके आवेश में दर्शनानुराग भी विदा हुआ पिंजरे में गाने वाली चडिया विस्तरित परवत्राशियों में आकर अपना राग भूल गई अब भी वह समय निकाल कर दर्शन ग्रंथों के पन्ने उलट-पलट लिया करते थे पर विचार और अनुशीलन का अवकाश कहा नित्यमन में यह संग्राम होता रहता कि किधर जाओ उधर या इधर विज्ञान अपनी और खीचता देश अपनी और खीचता एक दिन वह इसी उलजन में नदी के तट पर बैठे हुए थे जलधारा तट के द्रिश्यों और वायू के प्रतिकूल जोकों की परवा न करते हुए बड़े वेक के साथ अपने लक्ष की और बढ़ी चली जाती थी पर लाला गोपीनात का ध्यान इस तरफ न था वह अपने स्मृति भंडार से किसी ऐसे तत्वज्यानी पुरुष को खोज निकालना चाहते थे जिसने जाती सेवा के साथ विज्ञान सागर में गोते लगाए हुँ सहसा उनके कालेज के एक अध्यापक पंडित अमरनात अगनिहोतरी आकर समीप बैठ गए और बोलेखिये लाला गोपीनात क्या खबरे हैं गोपीनात ने अन्यमंस खोकर उत्तर दिया कोई नई बात तो नहीं हुई पृत्वी अपनी गती से चली जा रही है अमरनात म्यूनिसिपल वार्ड नंबर 21 की जगा खाली है उसके लिए किसे चुन्ना निश्चित किया है गोपी देखिये कौन होता है आप भी खड़े हुए हैं अमरजी मुझे तो लोगों ने जबरदस्ती घसीत लिया नहीं तो मुझे इतनी फुरसत कहा गोपी मेरा भी यही विचार है अध्यापकों का क्रियात्मक राजनीती में फंसना बहुत अच्छी बात नहीं अमरनात इस व्यंग्य से बहुत लज्जित हुए एक क्षण के बाद प्रतिकार के भाव से बोले तुम आजकल दर्शन का अभ्यास करते हो या नहीं गोपी भुत कम इसी दुविधा में पड़ा हुआ हुँ कि राश्ट्रिय सेवा का मार्ग ग्रहन करू या सत्य की खोज में जीवन व्यतीत करू अमराश्ट्रिय संस्थानों में सम्मिलित होने का समय अभी तुम्हारे लिए नहीं आया अभी तुम्हारी उम्री ही क्या है जब तक विचारों में गामभीर्य और सिध्धान्तों पर द्रिठ विश्वास न हो जाए उस समय तक केवल क्षणिक आवेशों के वश्वर्ती होकर किसी काम में कूद पढ़ना अच्छी बात नहीं राश्ट्रिय सेवा बड़े उत्तरदायत्व का काम है गोपीनात ने निश्चे कर लिया कि मैं जाति सेवा में जीवन क्षेप करूँगा अमरनात ने भी यही फैसला किया कि मैं म्यूनिसिपैलिटी में अवश्य जाऊंगा दोनों का परस पर विरोध उन्हें कर्मक्षेत्र की और खीच ले गया गोपीनात की साख पहले ही से जम गई थी घर के धनी थे शक्कर और सोने चांदी की दलाली होती थी व्यापारियों में उनके पिता का बड़ा मान था गोपीनात के दो बड़े भाई थे वहाँ भी दलाली करते थे परस पर मेल था धन था संताने थी अगर न थी तो शिक्षा और शिक्षित समुदाय में गड़ना वह बाद गोपीनात की बदौलत प्राप्थ हो गई इसलिए उनकी स्वच्छन्दता पर किसी ने आपत्ती नहीं कि किसी ने उन्हें धनोपार्जन के लिए मजबूर नहीं किया अतेव गोपीनात निश्चिन और निर्दवन्द्व होकर राष्ट्र सेवा में कहीं किसी अनाथाले के लिए चंदे जमा करते कहीं किसी कन्यापाट शाला के लिए भिक्षा मांगते फिरते नगर की कॉंग्रेस कमिटी ने उन्हें अपना मंत्री नियुक्त किया उस समय तक कॉंग्रेस ने कर्मक्षेत्र में पदारपण नहीं किया था उनकी कार्य शीलता ने इस जीर्ण संस्था का मानो पुनरुद्धार कर दिया वह प्राता से संध्या और बहुधा पहर रात तक इन्हीं कामों में लिप्त रहते थे रजिस्टर हात में लिए उन्हें नित्यप्रती साजस्वेरे अमीरों और रईसों के द्वार पर खड़े देखना एक साधारन द्रिशित था धीरे धीरे कितने ही युवक उनके भक्त हो गए लोग कहते कितना नहस्वार्थ कितना आदर्शवादी त्यागी जाती सेवक है कौन सुबह से शाम तक नहस्वार्थ भाव से केवल जन्ता का उपकार करने के लिए यो दोड़ धूप करेगा उनका आत्मुद सर प्रायह द्वेशियों को भी अनुरक्त कर देता था उन्हें बहुधा रईसों की अभध्रता असजन्ता यहां तक कि उनके कटू शब्द भी सहने पड़ते थे उन्हें अब विदित हो गया था कि जाती सेवा बड़े अन्शों तक केवल चंदे मांगना है इसके लिए धनिकों की दर्बारदारी या दूसरे शब्दों में खुशामत भी करनी पड़ती थी दर्शन के उस गौर्व्युक्त अध्यैन और इस दानलो लुपता में कितना अंतर था कहां मिल और केंट स्पेंसर और किड के साथ एकांत में बैठे हुए जीव और प्रक माना चाहते थे इसके अतिरिक्त उनमें और कोई विशेश गुण न था उनमें अधिकांश ऐसे थे जिन्होंने कपट व्यवहार से धनोपारजन किया था पर गोपीनात के लिए वे सभी पूज्य थे क्योंकि उनहीं की कृपा द्रिष्टी पर उनकी राष्ट्र सेवा देने जाने लगे वह दीन जनों के आधार और दुख्यारों के मददगार थे अब वह बहुत कुछ निर्भीक हो गये थे और कभी कभी रईसों को भी कुमार पर चलते देखकर फटकार दिया करते थे उनकी तीवर आलोचना भी अब चंदे जमा करने में उनकी सहायक हो जा था वह पहले ही से ब्रहमचर्य व्रत धारन कर चुके थे विवा करने से साफ इंकार किया मगर जब पिता और अन्य बंधुजनों ने बहुत आगरा किया और उन्होंने स्वया कई विज्ञान ग्रंथों में देखा कि इंद्रियदमन स्वास्थे के लिए हानिकारक है तो अ विवा का अर्थ था अपनी उदार्था की हत्या करना अपने विस्त्रित हरिदय को संकुचित करना नकी राष्ट्र के लिए जीना वह अब इतने उन्चे आदर्श का त्याग करना निंद्य और उपहास जनक समझते थे इसके अतिरिक्त अब वह अन्यक कारणों से अपने क वो पारिवारिक जीवन के अयोग्य पाते थे जीविका के लिए जिस उद्योकशीलता जिस अन्वरत परिश्रम और जिस मनोवृत्ति की आवशक्ता है वह उनमें न रही थी जाति सेवा में भी उद्योक शीलता और अध्यवसाई की कम जरूरत न थी लेकिन उसमें आत्मगौरव का हनन न होता था परोपकार के लिए भिक्षा मांगना दान है अपने लिए पान का एक बीड़ा भी भिक्षा है स्वभाव में एक प्रकार की स्वच्छंदता आ गई थी इन त्रुटियों पर परदा डालने के लिए जाति सेवा का बहाना बहुत अच्छा था एक दिन वह सेर करने जा रहे थे कि रास्ते में अध्यापक अमरनाथ से मुलाकात हो गई यहां महाशय अब म्यूनिसिपल बोर्ड के मंत्री हो गए थे और आजकल इस दुविधा में पड़े हुए थे कि शहर में मादक वस्तूओं के बेचने का ठीका लू या न लू लाब बहुत था पर बदनामी भी कम न थी अभी तक कुछ निश्चय न कर सके थे इन्हें देख कर बोले खिये लाला जी मिजाज अच्छा है न आपके विवा के विशय में क्या हुआ गोपीनात ने द्रिड़ता से कहा मेरा इरादा विवा करने का नहीं है अमरनात है ऐसी भून ना करना तुम अभी नव्यूवक हो तुम्हें संसार का कुछ अनुभव नहीं है मैंने ऐसी कितनी मिसाले देखी हैं जहां अविवाहित रहने से लाब के बदले हानी ही हुई है विवाह मनुष्य को सुमार्ग पर रखने का सबसे उत्तम साधन है जिसे अब तक मनुष्य ने आविश्कृत किया है उस व्रत से क्या फाइदा जिसका परिणाम छिछोरापन हो गोपीनाथ ने प्रत्युत्तर दिया आपने मादक वस्तुओं के ठीके के विशय में क्या निश्चय किया अमर भी तक कुछ नहीं जी हिचकता है कुछ ना कुछ बदनामी तो होगी ही गोपी एक अध्यापक के लिए मैं इस पेशे को अपमान समझता हूँ अमर कोई पेशा खराब नहीं है अगर इमानदारी से किया जाए गोपी यहां मेरा आप से मतभेद है कितने ही ऐसे व्यवसाय हैं जिन्हें एक सुशिक्षित व्यक्ती कभी स्वीकार नहीं कर सकता मादक वस्तुओं का ठीका उनमें एक है गोपीनाथ ने आकर अपने पिता से कहा मैं कदापी विवा न करूँगा आप लोग मुझे विवश न करे वरना पचताईएगा अमरनाथ ने उसी दिन ठीके के लिए प्रार्थना पत्र भेज दिया और वह स्वीक्रित भी हो गया दो साल हो गये हैं लाला गोपीनाथ ने एक कन्या पाठशाला खोली है और उसके प्रबंधक है शिक्षा की विभिन्पधतियों का उन्होंने खूब अध्ययन किया है और इस पाठशाला में वह उनका व्यवहार कर रही है शहर में यह पाठशाला बहुत ही सर्वप्रिया है उसने बहुत अंशों में उस उदासीन्ता का परिशोद कर दिया है जो माता पिता को पुत्रियों की शिक्षा की ओर होती है शहर के गण्यमान्य पुरुष अपनी लड़कियों को सहर्श पढ़ने भेजते हैं वहां की शिक्षा शैली कुछ ऐसी मनोरंजक है कि बालिकाएं एक बार जाकर मानों मंत्र मुग्ध हो जाती है फिर उन्हें घर पर चैन नहीं मिलता ऐसी व्यवस्था की गई है कि तीन-चार वर्षों में ही कन्याओं का ग्रहस्थी के मुख्य कामों से परिचय हो जाए सबसे बड़ी बात यहां है कि यहां धर्मशिक्षा का भी समुचित प्रबंध किया गया है अबकी साल से प्रबंधक महोदय ने अंग्रेजी की कक्षाएं भी खोल दी है एक सुशिक्षित गुजराती महिला को बंबई से बुला कर पाटशाला उनके हाथ में दे दी है इन महिला का नाम है आनंदी बाई विधवा है हिंदी भाषा से भलीभानती परिचित नहीं है किन्तु गुजराती में कई पुस्तके लिख चुकी है कई कन्यापाट शालाओं में काम कर चुकी है शिक्षा संबंधी विश्यों में अच्छी गती है उनके आने से मदरसे में और भी रौनक आ गई है कई प्रतिष्ठित सज्जनों ने जो अपनी बालिकाओं को मनसूरी और नैनिताल भेजना चाते थे अब उन्हें यहीं भरती करा दिया है आनन्दी रईसों के घरों में जाती हैं और स्त्रियों में शिक्षा का प्रचार करती है उनके वस्त्र भूष्णों से सुरुची का बोध होता है हैं भी उच्चकुल की इसलिए शहर में उनका बड़ा सम्मान होता है लड़किया उन पर जान देती हैं उन्हें मा कह कर पुकारती है गोपीनात पाठशाला की उन्नती देख देख कर फूले नहीं समाते जिससे मिलते हैं आनन्दी बाई का ही गुणगान करते हैं बाहर से कोई सुविख्यात पुरुष आता है तो उससे पाठशाला का निरेक्षण अवश्य कराते हैं आनंदी की प्रशंसा से उन्हें वही आनंद प्राप्त होता है, जो स्वयम अपनी प्रशंसा से होता। बाई जी को भी दर्शन से प्रेम है और सबसे बड़ी बात यहा है कि उन्हें गोपीनात पर असीम श्रद्धा है। वह हृदय से उनका सम्मान करती है। उनके त्याग और निश्काम जाती भक्ती ने उन्हें वशिभूत कर लिया है। वह मुँपर उनकी बड़ाई नहीं करती पर रईसों के घरों में बड़े प्रेम से उनका यशोगान करती है। ऐसे सच्चे सेवक आजकल कहां लोग। कीर्थी पर जान देते हैं। जो थोड़ी भूत सेवा करते हैं दिखावे के लिए। सच्ची लगन किसी में नहीं। मैं लाला जी को पुरुष नहीं देवता समझती हूं। कितना सरल संतोष मैं जीवन है। न कोई व्यसन न विलास। भोड से सायंकाल तक दोड़ते रहते हैं। न खाने का कोई समय न सोने का समय। उस पर कोई ऐसा नहीं जो उनके आराम का ध्यान रखे। बेचारे घर गए जो कुछ किसी ने सामने रख दिया चुपके से खा लिया फिर छड़ी उठाई और किसी तरफ चल दिये। दूसरी औरत कदापी अपनी पत्नी की भांती सेवा सतकार नहीं कर सकती। दशेरे के दिन थे। कन्यापाट शाला में उत्सव मनाने की तैयारिया हो रही थी। एक नाटक खेलने का निश्चय किया गया था। भवन खूप सजाया गया था। शहर के रईसों को निमंत्रन दिये गए थे। यह कहना कठिन है कि किसका उत्सा बढ़ा हुआ था बाई जी का या लाला गोपीनात का। गोपीनात सामग्रिया एकत्र कर रहे थे। उन्हें अच्छे धंग से सजाने का भार आनंदी ने लिया था नाटक भी इनहींने रचा था। नित्यप्रती उसका अभ्यास कराती थी और स्वयन एक पार्ट ले रखा था। विजया दश्मी आ गई। दोपहर तक गोपीनात फर्श और कुर्सियों का इंतिजाम करते रहे। जब एक बस गया और अब भी वह वहां से न टले तो आनंदी ने कहा लाला जी आपको भोजन करने को देर हो रही है। अब सब काम हो गया है। जो कुछ बच रहा है मुझ पर छोड़ दीजिये। गोपीनात ने कहा खा लूंगा। मैं ठीक समय पर भोजन करने का पाबन नहीं हूँ। फिर घर तक कौन जाए। घंटो लग जाएंगे। भोजन के उपरांद आराम करने का जी चाहेगा। शाम हो जाएगी। आनंदी भोजन तो मेरे यहां तैयार है। ब्रामणी ने बनाया है। चलकर खा लीजिए और यहीं जरा देर आराम भी कर लीजिए। गोपीना ठ्यहां क्या खा लूं। एक वक्त न खाऊंगा तो ऐसी कौन सी हानी हो जाएगी। आनंदी जब भोजन तैयार है तो उपवास क्यों कीजिएगा। गोपीना ठाब जाएं। आपको अवश्य देर हो रही है। मैं काम में ऐसा भूला कि आपकी सुधी ही न रही। आनंदी मैं भी एक जून उपवास कर लूंगी। तो क्या हानी होगी गोपीना ठन ही नहीं इसकी क्या जरूरत है। मैं आपसे सच कहता हूँ, मैं बहुधा एक ही जून खाता हूँ। आनंदी अच्छा मैं आपके इनकार का माने समझ गई। इतनी मोटी बात अब तक मुझे न सूझी। गोपीना ठाब क्या समझ गई। मैं छुच्छात नहीं मानता। यह तो आपको मालूम ही है। आनंदी इतना जानती हूँ, किन्तु जिस कारण से आप मेरे यहां भोजन करने से इनकार कर रही है। उसके विशय में केवल इतना निवेदन है कि मुझे आपसे केवल स्वामी और सेवक का संबंध नहीं है। मुझे आपसे आत्मियता का संबंध है। आपका मेरे पानफूल को अस्विकार करना अपने एक सच्चे भक्त के मर्म को आघात पहुचाना है। मैं आपको इसी दृष्टी से देखती हूँ। गोपीनात को अब कोई आपत्ती न हो सकी। जाकर भोजन कर लिया। वह जब तक आसन पर बैठे रहे आनंदी बैठी पंखा जलती रही। इस घटना की लाला गोपीनात के मित्रों ने यों आलोचना की महाशय जी अब तो वहीं वहीं पर खूब जोड देकर भोजन भी करते हैं। शन्य शन्य परदा हटने लगा। लाला गोपीनात को अब परवश्ता ने साहित्य सेवी बना दिया था। घर से उन्हें आवशक सहायता मिल जाती थी किन्तू पत्रों और पत्रिकाओं तथा अन्य अनेक कामों के लिए उन्हें घरवालों से कुछ मांगते हुए बहुत संकोच होता था। उनका आत्मसम्मान जराजरासी बातों के लिए भाईयों के सामने हाथ फैलाना अनुचित समझता था। वह अपनी जरूरते आप पूरी करना चाहते थे। घर पर भाईयों के लड़के इतना कोलाहल मचाते कि उनका जी कुछ लिखने में न लगता। इसलिए जब उनकी कुछ लिखने की इच्छा होती तो बेखट के पाटशाला में चले जाते। आनंदी बाई वहीं रहती थी। वहाँ न कोई शोड था न गुल। एकांत में काम करने में जी लगता। भोजन का समय आ जाता तो वहीं भोजन भी कर लेते। कुछ दिनों के बाद उन्हें बैठ कर लिखने में कुछ असुविधा होने लगी, आखे कमजोर हो गई थी, तो आनंदी ने लिखने का भार अपने सिर ले लिया। लाला साहब बोलते थे आनंदी लिखती थी। गोपीनात की प्रेरणा से उन्होंने हिंदी सीखी थी और थोड़े ही दिनों में इतनी अभ्यस्त हो गई थी, कि लिखने में जरा भी हिचक न होती। लिखते समय कभी-कभी उन्हें ऐसे शब्द और मुहावरे सूच जाते की गोपीनात फ्रुफरक उठते उनके लेख में। जानसी पढ़ जाती। वह कहते यदि तुम स्वयाम कुछ लिखो तो मुझसे बहुत अच्छा लिखोगी। मैं तो बेगारी करता हूँ। तुम्हें परमात्मा की ओर से यह शक्ती करता हुई है। नगर के लाल बुझकडों में इस सहकारिता पर तीका टिपणिया होने लगी पर विदवज्जन अपनी आत्मा की शुचिता के सामने इर्शा के व्यंगे की कब परवाह करते हैं। आनंदी कहतीन्या तो संसार है जिसके मन में आये कहे पर मैं उस पुरुष का निरादर नहीं कर सकती जिस पर मेरी श्रद्धा है। पर गोपीनात इतने निर्भीक न थे। उनकी सुकीरती का आधार लोकमत था। वह उसकी भर्थसना न कर सकते थे। इसलिए वह दिन के बदले रात को रचना करने लगे। पाठशाला में इस समय कोई देखने वाला न होता था। रात की नीरवता में खूब जी लगता। आराम कुर्सी पर लेट जाते। आनंदी मेश के सामने कलम हाथ में ये उनकी ओर देखा करती। जो कुछ उनके मुख से निकलता तुरंत लिख लेती। उनकी आखों से विनय और शील श्रद्धा और प्रेम की किरणसी निकलती हुई जान पड़ती। गोपीनात जब किसी भाव को मन में व्यक्त करने के बाद आनंदी की और ताक्ते की वह लिखने के लिए तयार है या नहीं तो दोनों व्यक्तियों की निगाहें मिलती और आप ही जुग जाती। गोपीनात को इस तरह काम। करने की ऐसी आदत पड़ती जाती थी कि जब किसी कार्यवश यहां आने का अवसर न मिलता तो वह विकल हो जाते थे। आनंदी से मिलने के पहले गोपीनात को स्त्रीयों का कुछ जो ग्यान था वह केवल पुस्तकों पर अवलंबित था। स्त्रीयों की विशय में प्राचीन और अर्वाचीन प्राच्य और पाश्चात्य सभी विद्वानों का एक ही मत थाया मायावी आत्मिक उन्नती की बाधक परमार्थ की विरोधिनी वृत्तियों को कुमार्ग की ओर ले जाने वाली हृदय को संकीर्ण बनाने वाली होती इन्ही कारणों से उन्होंने इस मायावी जाती से अलग रहना ही श्रैस कर समझा था किन्तु अब अनुभव बतला रहा था कि स्त्रिया सनमार्ग की और भी ले जा सकती है उनमें सद्गुण भी हो सकते हैं वे कर्तव्य और सेवा के भावों को जागरित भी कर सकती है जाता एक दिन वहां आनंदी के यहां गए तो सिर में दर्ध हो रहा था कुछ लिखने की इच्छा न हुई आनंदी को इसका कारण मालूम हुआ तो उसने उनके सिर में धीरे धीरे तेल मलना शुरू किया गोपीनात को उस समय अलोकिक सुख मिल रहा था मन में प्रेम की तरंगे उच रही थी नेत्र मुखवानीस भी प्रेम में पगे जाते थे उसी दिन से उन्होंने आनंदी के यहां आना छोड़ दिया एक सप्ता बीट गया और ना आये आनंदी ने लिखा आपसे पाठशाला संबंधी कई विश्यों में राय लेनी है अवश्या आये तब भी न गए उसने फिर लिखा मालूम होता है आप मुझसे नाराज है मैंने जान बूज कर तो कोई ऐसा काम नहीं किया लेकिन यदी वास्तव में आप नाराज है तो मैं यहां रहना उचित नहीं समझती अगर आप अभी न आयेंगे तो मैं द्वितिय अध्यापिका को चार्ज दे कर चली जाओंगी गोपीनात पर इस धमकी का भी कुछ हसर नहुआ अभी न गए अंत में दो महीने तक खिचे रहने के बाद उन्हें ग्यात हुआ की आनंदी बीमार है और दो दिन से पाठशाला नहीं आ सकी तब वह किसी तर्क या युकती से अपने को न रोक सके पाठशाला में आये और कुछ जिजकते सकुचाते आनंदी के कमरे में कदम रखा देखा तो चुपचा पड़ी हुई थी मुख पीला था शरीर घुल गया था उसने उनकी और दयाप्रार्थी नेत्रों से देखा उठना चाहा पर अशक्ती ने उठने न दिया गोपीनात ने आर्द्र कंट से कहा लेटी रहो लेटी रहो उठने की जरूरत नहीं मैं बैठ जाता हूँ डाक्तर साहब आये थे मिश्राइन ने कहा जी हाँ दो बार आये थे दवा दे गए हैं गोपीनात ने नुस्खा देखा डाक्तरी का साधारण ज्यान था नुस्खे से ज्यात हुआ हरिद्य रोग है औशधिया सभी पुष्टिकर और बलवर धक थी आनन्दी की ओर फिर देखा उसकी आखों से अशुरुधारा बह रही थी उनका गला भी भराया रिदय मसोसने लगा गदगद होकर बोले आनन्दी तुमने मुझे पहले इसकी सूचना न दी नहीं तो रोग इतना न बढ़ने पाता आनन्दी कोई बात नहीं है अच्छी हो जाओंगी जल्दी ही अच्छी हो जाओंगी मर भी जाओंगी तो कौन रोने वाला बैठा हुआ है यह कहते खते वहाँ फूट फूट कर रोने लगी गोपिनाथ दार्शनिक थे पर अभी तक उनके मन के कोमल भाव शिथिल न हुए थे कमपित स्वर से बोले आनन्दी संसार में कम से कम एक ऐसा आदमी है जो तुम्हारे लिए अपने प्राण तक दे देगा यह कहते खते वहाँ रुक गए उन्हें अपने शब्द और भाव कुछ भद्दे और उच्छरिंखल से जान पड़े अपने मनोभावों को प्रकट करने के लिए वह इन सारहीन शब्दों की अपेक्षा कहीं अधिक काव्य मैं रस्पूर्ण अनुरक्त शब्दों का व्यवहार करना चाहते थे पर वह इस वक्त याद न पड़े आनंदी ने पुलकित होकर कहा दो महीने तक किस पर छोड़ दिया था गोपीना थिन दो महीनों में मेरी जो दशा थी वह मैं ही जानता हूँ यही समझ लो कि मैंने आत्माहत्या नहीं की यही बड़ा आश्चर्य है मैंने न समझा था कि अपने व्रत पर स्थिर रहना मेरे लिए इतना कठिन हो जाएगा आनंदी ने गोपीनात का हाथ धीरे से अपने हाथ में लेकर कहां आप तो कभी इतनी कठोडता न कीजेगा गोपीनात सचिन्त होकर अंध क्या है आनंदी कुछ भी हो गोपी. कुछ भी हो अपमान निंदा उपहास आत्मवेदना आनन्दी कुछ भी हो मैं सब कुछ सह सकती हूँ और आपको भी मेरे हेतु सहना पड़ेगा गोपी.ानन्दी मैं अपने को प्रेम पर बलिदान कर सकता हूँ लेकिन अपने नाम को नहीं इस नाम को अकलंकित रखकर मैं समाज की बहुत कुछ सेवा कर सकता हूँ आनन्दीन कीजे आपने सब कुछ त्याग कर यह कीरती लाब की है मैं आपके यश को नहीं मिटाना चाहती गोपीनात का हाथ हृद्यस्थल पर रखकर इसको चाहती हूँ इससे अधिक त्याग की आकांग्शा नहीं रखती गोपी डौट दोनों बाते एक साथ संभव है आनन्दी संभव है मेरे लिए संभव है मैं प्रेम पर अपनी आत्मा को भी न्योचावर कर सकती हूँ इसके पश्चात लाला गोपीनात ने आनन्दी की बुराई करनी शुरू की मित्रों से कहते उनका जी अब काम में नहीं लगता पहले कीसी तंदे ही नहीं है किसी से कहते उनका जी अब यहां से उचाठ हो गया है अपने घर जाना चाहती है उनकी इच्छा है कि मुझे प्रतिवर्ष तरक्की मिला करे और उसकी यहां गुंजाइश नहीं पाटशाला को कई बार देखा और अपनी आलोचना में काम को असंतोष जनक लिखा शिक्षा संगठन उच्सा सुप्रबंध सभी बातों में निराशाजन क्षती पाई आनंदी बाई भी गोपीनात के दुखडे रोने लगी यहां मनुष्य नहीं है पत्थर का देवता है उन्हें प्रसंद करना दुस्तर है अच्छा ही हुआ कि उन्होंने विवान नहीं किया नहीं तो दुख्या इनके नक्रे उठाते उठाते सिधार जाती कहां तक कोई सफ पड़ा भी पड़ा मिल गया तो आपके तीवर बदल जाते हैं दो साल मैंने जोनतियों करके निबाहा लेकिन देखती हूँ तो लाला साहब की निगाह दिनों दिन कड़ी होती जाती है ऐसी दशा में मैं यहां अधिक नहीं ठहर सकती मेरे लिए नौकरी में कल्यान नहीं है जब जी चाहेगा उठ खड़ी हूँगी यहां आप लोगों से मिल मुहब्बत हो गई है कन्याओं से ऐसा प्यार हो गया है कि छोड़ कर जाने को जी नहीं चाहता आश्चर्य था कि और किसी को पाटशाला की दशा में अवन्ती न दीखती थी वरन हालत पहले से अच्छी थी एक दिन पंडित अमरनात की लाला जी से भेंट हो गई उन्होंने पूछा कि ये पाटशाला खूब चल रही है न गोपी कुछ न पूछिए दिनों दिन दशा घिरती जाती है अमरानन्दी बाई की ओर से धील है क्या गोपी जी हा सरासर अब काम करने में उनका जी नहीं लगता बैठी हुई योग और ज्यान के ग्रंद पढ़ा करती है कुछ कहता हूं तो कहती है मैं अब इससे और अधिक कुछ नहीं कर सकती कुछ परलोग की भी चिंता करू की 2400 घंटे पेट के धंदों में ही लगी रहूं पेट के लिए 5 घंटे बहुत है पहले कुछ दिनों तक 12 घंटे करती पर वह दशास्थाई नहीं रह सकती थी यहां आकर मैंने स्वास्थ्य खो दिया एक बार कठिन रोग ग्रस्थ हो गई क्या कमिटी ने मेरे दवादर्पन का खर्च दे दिया कोई बात पूछने भी आया फिर अपनी जान क्योंदू सुना है घरों में मेरी बदगोई भी किया करती है अमरनाथ मारमिक भाव से बोले बाते मुझे पहले ही मालूम थी दो साल और गुजर गए रात का समय था कन्यापाट शाला के उपर वाले कमरे में लाला गोपीनाथ मेज के सामने कुरसी पर बैठे हुए थे सामने आनंदी कोच पर लेटी हुई थी मुख बहुत मलान हो रहा था कई मिनिट तक दोनों विचार में मगन थे अंत में गोपीनाथ बोले मैंने पहले ही महीने में तुमसे कहा था कि मतुरा चली जाओ आनंदीवा दस महीने क्यों कर रहती मेरे पास इतने रुपए कहा थे और न तुमी ने कोई प्रबंद करने का आश्वासन दिया मैंने सोचा तीन-चार महीने यहां और रहू तब तक किफायत करके कुछ बचा लूँगी तुम्हारी किताब से भी कुछ मिल जाएंगे तब मतुरा चली जाओंगी मगर यह क्या मालूम था कि बीमारी भी इसी अवसर की ताक में बैठी हुई है मेरी दशा दो-चार दिन के लिए भी संभली और मैं चली इस दशा में तो मेरे लिए यात्र करना असंभव है गोपी मुझे भै है कि कहीं बीमारी तूल न खीचे संग्रहनी असाध्य रोग है महिने दो महिने यहां और रहने पड़ गए तो बात खुल जाएगी आनन्दी चिट कर खुल जाएगी खुल जाए अब इस से कहां तक दरू गोपी में भी न डरता अगर मेरे कारण नगर की कई संस्थाओं का जीवन संकट में न पड़ जाता इसलिए मैं बदनामी से डरता हूँ समाज के यहां बंधन निरे पाखंड है मैं उन्हें संपूर्णता अन्याय समझता हूँ इस विशय में तुम मेरे विचारों को भलीभांती जानती हो पर करूँ क्या दुर्भाग्यवश मैंने जाति सेवा का भार अपने उपर ले लिया है और उसी का फल है कि आज मुझे अपने माने हुए सिध्धानतों को तोड़ना पड़ रहा है और जो वस्तु मुझे प्राणों से भी प्रिया है उसे यो निर्वासित करना पड़ रहा है किन्टु आनंदी की दशा संभलने की जगह दिनोन दिन गिरती ही गई कमजोरी से उठना बैठना कठिन हो गया था किसी वैद्धे या डाक्टर को उसकी अवस्था न दिखाई जाती थी गोपीनात दवाए लाते थे आनंदी उनका सेवन करती थी और दिन दिन निर्बल होती जाती थी पाठशाला से उसने छुट्टी ले ली थी किसी से मिलती जुलती भी न थी बार-बार चेश्टा करती की मथुरा चली जाओ किन्तु एक अंजान नगर में अकेले कैसे रहूंगी न कोई आगे न पीछे कोई एक घूंट पानी देने वाला भी नहीं यह सब सोच कर उसकी हिम्मत तूट जाती थी इसी सोच विचार और हैसबैस में दो महीने और गुजर गए और अंत में विवश होकर आनन्दी ने निश्चय किया कि अब चाहे कुछ सिर पर बीते यहां से चल ही दूँ अगर सफर में मर भी जाओंगी तो क्या चिंता है उनकी बदनामी तो न होगी उनके यश को कलंग तो न लगेगा मेरे पीछे ताने तो न सुनने पड़ेंगे सफर की तयारिया करने लगी रात को जाने का मुहूर था कि सहसा संध्याकाल से ही प्रस्वपीडा होने लगी और ग्यारह बजतेब जते एक ननहा सा दुर्बल सत्वान सा बालक प्रसव हुआ बच्चे के होने की आवाज सुनते ही लाला गोपीनात बेतहाशा उपर से उत्रे और गिरते पड़ते घर भागे आनन्दी ने इस भेद को अंत तक छिपाये रखा अपनी दारुण प्रस्वपीडा का हाल किसी से न कहा दाई को भी सूचना न दी मगर जब बच्चे के रोने की ध्वनी मदरसे में गूंजी तो क्षण मात्र में दाई सामने आकर खड़ी हो गई नौकरानियों को पहले से शंकाय थी उन्हें कोई आश्चर्य न हुआ जब दाई ने आनंदी को पुकारा तो वह सचेत हो गई देखा तो बालक रो रहा है दूसरे दिन दस बच्चतेब जिते यह समाचार सारे शहर में फैल गया घर घर चर्चा होने लगी कोई आश्चर्य करता था कोई घ्रिना करता कोई हसी उड़ाता था लाला गोपिनात के छिदरान वेशियों की संख्या कम न थी पंडित अमरनात उनके मुखिया थे उन लोगों ने लाला जी की निंदा करनी शुरू की जहां देखिये वहीं दोचार सज्जन बैठे गोपनिय भाव से इसी घटना की आलोचना करते नजर आते थे कोई कहता था इस त्री के लक्षन पहले ही से विदित हो रहे थे अधिकांश आदमियों की राय में गोपिनात ने यहाँ बुरा किया यदि ऐसा ही प्रेम ने जोर मारा था तो उन्हें निडर होकर विवाह कर लेना चाहिए था यहाँ काम गोपिनात का है इसमें किसी को भ्रह्म न था केवल कुशल स्माचार पूछने के बहाने से लोग उनके घर जाते और दो-चार अन्योक्तियां सुना कर चले आते थे इसके विरुधानन्दी पर लोगों को दया आती थी पर लाला जी के ऐसे भक्त भी थे जो लाला जी के माथे यह कलंक मढना पाप समझते थे गोपिनात ने स्वयम मौन धारन कर लिया था सबकी भली बुरी बाते सुनते थे पर मून ना खोलते थे इत्मी हिम्मत न थी कि सबसे मिलना छोड़ दे प्रश्न था अब क्या हो आनंदी बाई के विशय में तो जन्ता ने फैसला कर दिया बहस यह थी कि गोपिनात के साथ क्या व्यवहार किया जाए कोई कहता था उन्होंने जो कुकर्म किया है उसका फल भोगे आनंदी बाई को न्यमित रूप से घर में रखे कोई कहता हमें इससे क्या मतलब आनंदी जाने और वह जाने दोनों जैसे के तैसे हैं जैसे उदई वैसे भान ना उनके चोटी ना उनके कान लेकिन इन महाशय को पाटशाला के अंदर अब कदम न रखने देना चाहिए जन्ता के फैसले साक्षी नहीं खोजते अनुमान ही उनके लिए सबसे बड़ी गवाही है लेकिन पन अमरनात और उनकी गोश्ठी के लोग गोपीनात को इतने सस्ते न छोड़ना चाते थे उन्हें गोपीनात से पुराना द्वेश था यह कल का लॉंडा दर्शन की दोचार पुस्तके उलट-पलट कर राजनीती में कुछ शुदबुत करके लीडर बना हुआ बिचरे सुनहरी एनक लगाए रेश्मी चादर गले में डाले योग गर्व से ताके मानो सत्य और प्रेम का पुतला है ऐसे रंगे सियार की जितनी कलई खोली जाए उतना ही अच्छा जाती को ऐसे दगाबाद चरित्रहीं दुर्बलात्मा सेवकों से सचेत कर देना चाहिए पंडित अमरनात पाठशाला की अध्यापिकाओं और नौकरों से तहकीकात करते थे लाला जी कब आते थे कब जाते थे कितनी देर रहते थे यहां क्या किया करते थे तुम लोग उनकी उपस्थिती में वहां जाने पाते थे या रोक थी लेकिन यह छोटे-छोटे आदमी जिन्हें गोपीनात से संतुष्ट रहने का कोई कारण न था उनकी सक्ती की नौकर लोग बहुत शिकायत किया करते थे इस दुर्वस्था में उनके एबो पर परदा डालने लगे अमरनात ने प्रलोभन दिया डराया धमकाया पर किसी ने गोपीनात के विरुद साक्षी न दी उधर लाला गोपीनात ने उसी दिन से आनंदी के घर आना जाना छोड़ दिया दो हफ़ते तक तो वह अभागिनी किसी तरह कन्या पाठशाला में रही पंद्रावे दिन प्रबंधक समिती ने उसे मकान खाली कर देने की नोटिस दे दी महीने भर की मोहलत देना भी उचित ना समझा अब वह दुख्या एक तंग मकान में रहती थी कोई पूछने वाला न था बच्चा कमजोर खुद बीमार कोई आगे ना पीछे ना कोई दुहक का संगी न सा थी शिशु को गोद में लिये दिन के दिन बेदाना पानी पड़ी रहती थी एक बुढिया महरी मिल गई थी जो बर्तन धो कर चली जाती थी कभी कभी शिशु को छाती से लगाए रात की रात रह जाती पर धन्य है उसके धैर्य और संतोश को लाला गोपीनात से मुँ में शिकायत थी न दिल में सोचती इन परिस्थितियों में उन्हें मुझसे परामुख ही रहना चाहिए इसके अधिरिक और उपाए नहीं है उनके बदनाम होने से नगर की कितनी बड़ी हानी होती सभी उन पर संदेह करते हैं पर किसी को यह साहस तो नहीं हो सकता कि उनके विपक्ष में कोई प्रमान दे सके यह सोचते हुए उसने स्वामी अभेदानन्द की एक पुस्तक उठाई और उसके एक अध्याय का अनुवाद करने लगी अब उसकी जीविका का एक मात्र यही आधार था सैसा धीरे से किसी ने द्वार खट-खटाया वह चौंक पड़ी लाला गोपीनात की आवाज मालूम हुई उसने तुरंत द्वार खोल दिया गोपीना था कर खड़े हो गए और सोते हुए बालक को प्यार से देख कर बोले आनंदी मैं तुम्हें मूह दिखाने लायक नहीं हूँ मैं अपनी भीरूता और नैतिक दुर्बलता पर अत्यंत लज्जित हूँ यद्यपी मैं जानता हूँ कि मेरी बदनामी जो कुछ होनी थी वह हो चुकी मेरे नाम से चलने वाली संस्थाओं को जो हानी पहुचनी थी पहुच चुकी अब असंभव है कि मैं जनता को अपना मूँ फिर दिखाओं और नवा मुझ पर विश्वास ही कर सकती है इतना जानते हुए भी मुझ में इतना साहस नहीं है कि अपने कुकृत्य का भार सिर ले लू मैं पहले सामाजिक शासन की रत्ती भर परवा न करता पर अब पकपक पर उसके भैसे मेरे प्राण तक कापने लगते हैं धिक्कार है मुझ पर कि तुम्हारे उपर ऐसी विपत्या पड़ी लोकनिंदा, रोग, शोक, निर्धनता सभी का सामना करना पड़ा और मैं यो अलग-अलग रहा मानों मुझ से कोई प्रयोजन नहीं है पर मेरा हृदय ही जानता है कि उसको कितनी पीड़ा होती थी कितनी ही बार आने का निश्चय किया और फिर हिम्मत हार गया अब मुझे विदित हो गया कि मेरी सारी दार्शनिक्ता केवल हाथी के दान्त थी मुझ में क्रिया शक्ती नहीं है लेकिन इसके साथ ही तुमसे अलग रहना मेरे लिए असहय है तुमसे दूर रहकर मैं जिन्दा नहीं रह सकता प्यारे बच्चे को देखने के लिए मैं कितनी ही बार लालायत हो गया हूँ पर यह आशा कैसे करू कि मेरी चरित रहिंता का ऐसा प्रत्यक्ष प्रमान पाने के बाद तुम्हें मुझ से घ्रिणा न हो गई होगी आनन्दी स्वामी आपके मन में ऐसी बातों का आना मुझ पर घोर अन्याय है मैं ऐसी बुद्धीन नहीं हूँ कि केवल अपने स्वार्थ के लिए आपको कलंकित करूँ मैं आपको अपना इश्टदेव समझती हूँ और सदैव समझूँगी मैं भी अब आपके वियोगदुख को नहीं सह सकती कभी कभी आपके दर्शन पाती रहू यही जीवन की सबसे बड़ी अभिलाशा है इस घटना को पंदरा वर्ष बीद गए है लाला गोपीनाथ नित्य बारह बजे रात को आनंदी के साथ बैठे हुए नजर आते हैं वह नाम पर मरते हैं आनंदी प्रेम पर बदनाम दोनों हैं लेकिन आनंदी के साथ लोगों की सहानुभूती है गोपीनाथ सबकी निगाह से गिर गए हैं हाँ, उनके कुछ आत्मियगण इस घटना को केवल मानुशिय समझ कर अब भी उनका सम्मान करते हैं, किन्तु जनता इतनी सहिश्नों नहीं है.